Welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको क्लास सिक्स के लिए हिस्ट्री का चैप्टर नंबर थर्ड पढ़ाऊंगी। बाकी के सभी चैप्टर्स आपको चैनल की playlist में मिल जाएंगे, आप वहां से जाकर देख सकते हो। तो बच्चों, सबसे पहले मैं आपको टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर समझाऊंगी कि एग्ज़ाम में किस तरह से लिखोगे, बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में। फिर इसके बाद अक्सर एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले रिपीटेड क्वेश्चन समझाऊंगी, क्योंकि आने वाले एग्ज़ाम में भी वो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि एक बार वीडियो को पूरा देख लो, तो इंशाल्लाह आपके एग्ज़ाम की 100% तैयारी होगी। तो सबक नंबर तीन का नाम है ग़िज़ा जमा कर, करने से पैदा करने तक, यानी कि आप इस चैप्टर में कदीम इंसान के बारे में पढ़ोगे कि वो किस तरह से ग़िज़ा यानी कि खाना इकट्ठा करते थे और किस तरह से खेती बाड़ी वगैरह करते थे। तो टेक्स्ट बुक का सवाल नंबर एक है, खेती करने वाले एक मकाम पर ज़्यादा अरसे तक क्यों रहते थे? यानी कि किसान वगैरह पहले के ज़माने में एक जगह पर ही ज़्यादा अरसे तक क्यों रहते थे? तो जवाब में लिखोगे, मंदरजा ज़ैल वजूहात की बिना पर खेती करने वाले लोग एक मकाम पर ज़्यादा अरसे तक रहते थे। लफ्ज़ मंदरजा ज़ैल को रट लो, ज़्यादातर आंसर में लिखना होता है और एग्ज़ाम में लिखना ज़रूरी है, तो इस लाइन को ज़रूर लिखोगे कि मंदरजा ज़ैल वजूहात की बिना पर खेती करने वाले लोग एक मकाम पर ज़्यादा अरसे तक रहते थे। सबसे पहले क्या, मौसम की बुनियाद पर फसलें उगती हैं जिसमें वक्त लगता है, जैसे कि खरीफ और रबी की फसलें, ठीक, या फिर बागबानी के दरख्त जैसे कि सेब आम वगैरह उगाने के लिए भी कई साल तक मेहनत करनी पड़ती है। तो इसी वजह से खेती करने वाले लोग एक मकाम पर ज़्यादा अरसे तक रुकते थे। अगला सवाल है, माहिरीन आसार कदीमिया ऐसा क्यों सोचते हैं कि मेहरगढ़ के लोग पहले महज शिकारी थे और बाद में उनके लिए जानवरों को पालना ज़्यादा आसान हो गया। अब माहिर आसार कदीमिया, मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में भी बताया था किसे कहते हैं। माहिर आसार कदीमिया का मतलब है पुरातत्वविद, यानी कि हिस्ट्री के बारे में, उन इनकी कदीम ज़माने की बातों के बारे में एक शाखा होती है और उसके अंदर बहुत सारे लोग काम करते हैं। तो किसी भी एक इंसान को जो कि उसमें काम करता है, जो कि हिस्ट्री को पुराने ज़माने के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन रखता है, तो उसको माहिरीन आसार कदीमिया कहते हैं। तो यहाँ पर कहा गया है कि माहिरीन आसार कदीमिया को ऐसा क्यों लगता है कि मेहरगढ़ के लोग पहले महज शिकारी थे और बाद में इनके लिए जानवरों को पालना ज़्यादा आसान हो गया। तो जवाब में लिखोगे, मकाम मेहरगढ़ मौजूदा पाकिस्तान में वाक़ है। ये लोलान दर्रे के पास मौजूद है। यहाँ पर तीन सतहों में हासिल होने वाली चीज़ों में पहली सतह पर जंगली जानवरों की हड्डियाँ पाई गई हैं। इसके बाद भेड़ और बकरियाँ बकरियों की, जिससे ज़ाहिर होता है कि कदीम इंसान पहले शिकार करके अपना पेट भरा और फिर बाद में मवेशियों को पाला। समझ में आया कि मेहरगढ़ मौजूदा पाकिस्तान में वाक़ है, ये लोलान दर्रे के पास मौजूद है। यहाँ पर तीन सतहों में हासिल होने वाले जो अवशेष मिले हैं, उन्हें देखकर ये अंदाज़ा हुआ है कि पहले जंगली जानवरों की हड्डियाँ मिली, फिर भेड़ और बकरियों की हड्डियाँ वगैरह मिली, जिसे देखकर ये ज़ाहिर होता है कि पहले वो लोग शिकार करते थे और फिर बाद में वे भेड़ बकरियों को भी पालने लगे थे, पालतू बनाने लगे थे। सवाल नंबर चार है, सही गलत। तो पहला है, बिलोर में ज्वार और बाजरा पाया गया, बिल्कुल सही। बुर्सहोम में लोग मुस्तकबिल, मुस्ततिल नुमा घर बनाकर रहते थे, गलत होगा ये। चिरांद कश्मीर का आसार कदीमिया है, बिल्कुल गलत है। जेडाइट जोदोजली हेडिंग में पाया गया, चीन से लाया गया होगा, गलत। टेक्स्ट बुक का सवाल नंबर पाँच है, काश्तकार और जानवरों को पालने वालों की ज़िंदगी शिकारी ज़ख़ीरा अंदोज़ लोगों की ज़िंदगी से किस तरह अलग थे? तो काश्तकार और जानवरों को पालने वालों की ज़िंदगी शिकारी ज़ख़ीरा अंदोज़ की ज़िंदगी से मंदरजा ज़ैल तरीक़ों से अलग थी। पहला डिफरेंस क्या था कि शिकारी ज़ख़ीरा अंदोज़ों की ज़िंदगी घुमक्कड़ थी, जबकि किसान एक जगह मुनज़्ज़म तरीके से रहते थे, यानी कि तौर तरीक़ों के साथ रहते थे, एक ही जगह पर घर बनाकर, और शिकारी इधर उधर घूमते रहते थे। अब शिकारी ज़ख़ीरा अंदोज़ों की ज़िंदगी में लोग अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास करते थे। वो कुदरती आफत से मुतासिर होते थे और छोटे छोटे ग्रुपों में भटकते रहते थे, जबकि किसान अपने ख़ानदान को एक जगह इकट्ठा करके मुनज़्ज़म तरीके से रहते थे। सवाल नंबर छः, सफ़ा पच्चीस की जदोल में दिए गए जानवरों की एक फहरिस्त बताओ और ये भी बताओ कि इनका इस्तेमाल किस शिकार में, किस शक्ल में किया जाता था। चौपाहे मवेशी, हाथी, घोड़ा, गाय, बैल, बकरी, कुत्ता, भैंस, ऊँट, भेड़ वगैरह हैं। तो इनमें से हाथी, ऊँट और घोड़ा वज़न ढोने और जुताई के काम में इस्तेमाल होते हैं। बिल्लियों का बैलों का इस्तेमाल हल जोतने, सामान ढोने वगैरह के लिए किया जाता है। गाय से दूध हासिल किया जाता है। बकरी और भेड़ गोश्त और दूध के लिए पाली जाती है। भैंस दूध हल जोतने और चमड़े के लिए पाली जाती है। कुत्ता घर और मवेशियों की रखवाली के लिए पाला जाता था। अगला सवाल है, तुम जिन अनाजों को खाते हो उनकी फहरिस्त बतानी है। हम क्या क्या खाते हैं? हम जो अनाज खाते हैं उनमें ज़्यादातर अनाज दालें, तिलहन, मसाले और मेवे हैं। अनाज दो किस्म के होते हैं, एक मोटे जैसे कि मकई, ज्वार, बाजरा, जौ, जई शामिल हैं। दूसरे तग़ज़ई अनाज जैसे कि चावल, गेहूँ वगैरह, मसूर, चना, उड़द, मूंग को दालों के तौर पर इस्तेमाल करते हैं।
सरसों, मूंगफली, सूरजमुखी, कमल के बीजों से तेल निकाला जाता है। काली मिर्च, धनिया, सौंफ, अदरक, लहसुन मसाले के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। अब एग्ज़ाम की तैयारी के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। आ, बुर्ज होम कहाँ पर वाक़ है? तो ये कश्मीर में वाक़ है। संगन कल्लो कहाँ पर वाक़ है? आंध्र प्रदेश में वाक़ है। कवाइल तकनीक किसे कहते हैं? पत्थर के नए ज़माने के लोगों के ज़रिए मिट्टी के बर्तन बनाने के लिए जो तकनीक इस्तेमाल की जाती थी उसे कॉइल तकनीक कहते हैं। याद रखोगे कि पत्थर के नए ज़माने के लोगों के ज़रिए मिट्टी के जिस तरह से बर्तन बनाए जाते थे उस तरीके को कॉइल तकनीक कहते हैं। मेहरगढ़ क्यों मशहूर है? तो मेहरगढ़ ऐसा मकाम है जहाँ पर आ जहाँ पर शिकार और ग़िज़ा इकट्ठे करने के साथ साथ ज़राअत यानी कि खेती बाड़ी और मवेशी पालने की शहादतें मिलती हैं। ठीक इसी वजह से मेहरगढ़ मशहूर है क्योंकि वहाँ पर पुराने ज़माने में शिकार और ग़िज़ा इकट्ठा करने के साथ साथ ज़राअत और मवेशी पालने की शहादतें सबूत मिलते हैं। उस दौर में ग्रेनाइट पत्थर का इस्तेमाल कहाँ किया जाता था? तो उस दौर में ग्रेनाइट पत्थर का इस्तेमाल सिंघन कल्लू में झोपड़ी का फर्श तैयार करने के लिए किया जाता था। पत्थर के नए ज़माने के लोग ज़राअत यानी कि खेती बाड़ी के लिए किन पौधों को उगाना पसंद करते थे? ऐसे कुछ पौधों के नाम बताने हैं। तो पत्थर के नए ज़माने के लोग मजबूत पौधों को उगाना पसंद करते थे। ये ऐसे पौधे होते थे जिनके बीज फसल पक जाने पर डंठल से अलग नहीं होते थे, जैसे कि गेहूं वगैरह। अगला सवाल है, मंदरजा ज़ैल के जोड़े बनाने हैं। तो मेहरगढ़ में पहले के लोग गेहूं उगाते थे, चिरान में मटर और मूंग, पेमपली, मेहवा, को, कोलरहेवा में चावल उगाए जाते थे। अगला सवाल है, गेहूं और जौ की खेती की शहादतें कहाँ पर मिलती हैं? कदीम ज़माने के बारे में बात हो रही है। तो गेहूं और जौ की खेती की शहादतें सबूत मगरबी एशिया, जिसमें तुर्की, शाम, जॉर्डन, फ़िलिस्तीन, इराक़ वगैरह शामिल है, में मिली है। अगला सवाल है, सबसे पहले कौन से जानवर इंसान के ज़रिए पाले गए? तो पहले भेड़, बकरी, गाय और बैल वगैरह पाले गए। गेहूं की खेती की शुरुआत कब हुई? तो गेहूं की खेती की शुरुआत आज से तकरीबन 8000 साल पहले हुई थी। याद रखोगे, गेहूं की खेती की शुरुआत आज से 8000 साल पहले हुई थी। अगला सवाल है, हमारी ग़िज़ा कहाँ से आती है? तो दही इलाकों में मुनज़्ज़म ज़राअत की जाती है, जहाँ से ग़िज़ा के लिए हमें अशिया मिलती है। ग़िज़ा यानी कि हमारा खाना, दही यानी कि गांव के इलाकों से।
अगला सवाल है, ग़िज़ाई अजनास की एक फ़सल किसी एक ही मखसूस मकाम पर क्यों उगती है? यानी कि खाने से संबंधित कोई एक फ़सल किसी एक ख़ास जगह पर ही क्यों उगती रुकती है? क्योंकि टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, दर्जा हरारत की वजह से। तो यहाँ पर लिखोगे दर्जा हरारत, आबो हवा, बारिश, सूरज की रोशनी और दबाव वगैरह की तफरीक की वजह से, डिफरेंस होने की वजह से। पहाड़ों की खुशक और उबड़ खाबड़ चोटियों के आसपास सिर्फ भेड़ बकरियाँ ही ज़्यादा क्यों पाई जाती हैं? ऐसा इसलिए है ये मवेशी जिस्मानी तौर पर कमज़ोर होते हैं, इसलिए ये बहुत ज़्यादा फुर्तीले होने की वजह से नाहमवार यानी कि उबड़ खाबड़ जगहों पर चढ़कर वहाँ घास खाने में माहिर होते हैं। इसी वजह से पहाड़ की खुशक और बड़ी मतलब बढ़वा चोटियों पर भेड़ और बकरियाँ ज़्यादा पाई जाती हैं। अगला सवाल है, ज़राअत करने से पहले कदीम इंसान ने कौन सी मालूमात हासिल कर ली थी? यानी कि खेती बाड़ी करने से पहले पहले के ज़माने के लोगों ने कौन सी मालूमात हासिल कर ली थी? तो उसने मखसूस यानी कि ख़ास मकामात पर ग़िज़ाई अजनास यानी कि खाने की चीज़ों की फ़सलों का फ़सलों का ताल तालमेल और उनके पकने के वक्त और सूरज की रोशनी वगैरह, मिट्टी की जांच और फसल बोने और काटने के मुख्तलिफ़ तरीके और फिर अनाज का ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने के तरीके सीख लिए थे। कदीम इंसान ने सबसे पहले कौन सा जानवर पाला था? तो सबसे पहले कदीम इंसान ने कुत्ता पाला था। कुत्ते के बाद कौन से जानवर पाले गए? तो भेड़, बकरी, गाय, बैल, भैंस वगैरह पाले गए। अगला सवाल है, क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सबसे पहले कुत्ता ही क्यों पाला गया था? कुत्ता, कुत्तों की रखवाली करने की बातों को देखकर और परख कर ही कदीम इंसान ने इन्हें पालना शुरू किया होगा। कदीम इंसान ने जिन पौधों को उगाने की पहल की वे दीगर जंगली पौधों से किस तरह अलग थे? तो उनके डंठल मजबूत होते थे जो बीजों का वज़न झेलने के काबिल होते थे, अहल होते थे। मवेशी पालने की इब्तिदा कब से हुई? तो आज से बारह हज़ार साल पहले से मवेशी पालने की शुरुआत हुई थी। मेहरगढ़ के आसार कदीमिया के मकामात के घर कैसे बनाए गए थे? तो यहाँ पर मुस्ततिल नुमा और मुरब्बा नुमा घर बनाए गए थे। हर घर में चार या उससे ज़्यादा कमरे होते थे। अगला सवाल है, इस बात का अंदाज़ा कैसे लगता है कि कदीम इंसान दोबारा जन्म में यकीन रखता था? तो इस बात का ऐसे पता चलता है कि मेहरगढ़ से हासिल होने वाली कब्रों में इंसान की हड्डियों के साथ साथ बकरियों के ढांचे मिलते हैं। शायद ये लोग दोबारा जन्म लेकर ग़िज़ा हासिल करने के लिए ऐसी अशिया कब्र में रखते थे। अगला सवाल है, पत्थर के नए ज़माने की अहम बातें क्या थीं? इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पत्थर के नए दौर की कुल्हाड़ी और छेनी इस बात की शहादत है कि इस ज़माने में बेहतर किस्म के पत्थर के औज़ार बनाए जाते थे। माहिरीन आसार कदीमा, कदीमिया इन औज़ारों को पत्थर के नए ज़माने के औज़ार कहते हैं। तो यहाँ से ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको अच्छे से समझ में आया हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना।